अगले वीडियो में आप सभी को स्वागत है तो आज की वीडियो में हम देखेंगे ओपो F7 से कैसे आप आप सम पिक्चर्स निकाल सकते हैं इसमें धेर सरे ऐसे आप्शन से आपको थोड़ा से ट्वीक करना पड़ता है तो बहुत ही शार्प एंड क्रिस्टल क्लियर डीटे और कैमरा जैसे और मैं आपको टोटल से डीटेल वाक्त्रू दे दूंगा कि क्या क्या सेटिंग्स अवेलेबल है इसमें आप और कैसे चेंज करके आप बहुत ही अच्छे पिक्चर्स निकाल सकते हैं बहुत ही खूब सुरत नजार आई यहां पर पार्क में तो बहुत ही अच्छे अच्छे आपको सीन्स भी देखने को मिलेगा तो चलिए स्टार्ट करते वीडियो को और जानते हैं ओपो एफ सवन से कैसे आप आप आसम पिक्चर्स को खीच सकते हैं तो यह है ओपो एफ सवन का कैमरा यूजर इंटरफेस जैसे ही आप कैमरा आइकॉन को प्रेस करते हैं तो डिरेक्ली आप इस स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे तो यहां पर देर सरे मूट्स है फोटो है वीडियो है टाइम लैप्स है हम जस्ट एक मिनिट के बाद इसको सा को यहां पर गवर करना है देखें यह है फुल स्क्रीन स्क्वाइर मूड अभी तो फॉर इस्टू तो त्री आस्पेक्ट रेशियो वाला है चल रहा है यहां पर तो यानि फुल मैक्जिमम रेजलूशन 25 मेगा पिक्सल का जो है वो फुल रेजलूशन में देगा आपको अ आपको डिरेक्टली स्क्वाइर आजाएगा आप इंस्टेंटली शेयर भी कर सकते हैं तो आपको बाद में क्रॉप करना बिल्कुल नहीं पड़ेगा तो ऐसे यूज कर सकते हैं इस मूड्स को लेकिन थोड़ा रेजलूशन कम वाला मिलेगा आपको लेकिन फिर फिर भी ड अगर आपको फुल इमेज साइज फुल मैक्जिमम सेंसर का यूटिलाइस करना है हमेशा तो आप स्टैंडर्ड मूड पर ही कैप्चर करना पड़ेगा तो यह था यहां से पहला मूड तो नेक्स्ट हम देखेंगे यह देखें टाइमर है त्री सेकेंड्स तेन सेकेंड्स अगर आपको पिक्चर्स लेना है तो एक बार ऐसे टाप करके पिक्चर्स को लेना है तो नेक्स्ट है देखें निव मूड यहां पर एक ओपाएफ सवन में आपको मिल रहा है जो कि वीव वी नाइन में नहीं सूपर विविड मोड अभी जैसे कि यहां पर पार्क है इचे मिलते है जस्ट एक बार कैप्चर करेंगे तो देखें कितना विविड इमेज आपको मिल रहा है बहुत ही सैचुरेटेड करके आपका जो भी मेज होता है वह फुली सैचुरेटेड ग्रीन सब्स बहुत ग्रीन हो जाएगा और जो सका है वह बहुत ही ब्लू हो जाए है तो depth effect को जरूरान कीजिए यह है इसको आप बोकेव मोड भी कह सकते हैं तो यह वाला बबल सा है तो एक बार टैप करेंगे तो अन हो जाएगा तो जो भी close-up images होता है बार टैप करके capture करेंगे तो background सारे और फोकस हो जाएगा अभी मैं आपको just take sample दिखाऊंगा जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक फ्लवर है और इसका ब्राइंच जो है यह background full landscape का ही है मैं एक बार यहाँ पर सामने टाप करता हूं ताकि focus को अच्छी तरह से मिले और टाप करते एक बार capture कर देता हूं तो क्या होता है background आपको अच्छी तरह से blur मिलेगा देखें बिल्कुल background blur हो चुका है और जो भी subject है वो detail में आएगा तो ऐसे आप depth effect को यूज कर सकते हैं जो की forcibly hdr का on कर सकते हैं या फिर auto mode पर भी छोड़ सकते हैं तो ऐसे high dynamic range को capture कर सकते हैं ताकि starting from the foreground element आपको background element तक details से आपको capture होके सारी जो भी information है वो आच्छी तरह से capture होगा तो ऐसे आप hdr को use कर सकते हैं नेक्स्ट है flash तो flash को off कर सकते हैं on forcibly on कर सकते हैं और auto mode भी है और fill light fill light या नहीं जैसे white display होता है light तो वैसे light लेके वो भी होता है या फिर आप permanently इसको on करना चाहते हैं तो light fill को on कर सकते हैं तो ऐसे off on and auto फिलाला भी हम off करेंगे इसको यहां पर छोटा से का icon है देखिए जब भी कोई भी mood पे हो अभी default photo mode पे है तो फिर भी यहां पर आपको beauty mood और filters दिये है first time on Oppo F7 तो ऐसे आप यहां से beauty mood को कभी भी on करके आप ले सकते हैं मान लिजे चार पांच friends है आपके उसके pictures ले रहे हैं तो आप यहां ही से beauty mood को on करके level change करके आप pictures को capture कर सकते हैं यहां से filter को एक बार tap करेंगे तो ऐसे धेर सारे live filters है live आपको पता देगा क कैसे picture आने वाला है तो ऐसे आप एक बार just tap कर दीजिए तो वह filter effect आ जाएगा तो नंग जाने के लिए सबसे पहला जो है original उस पर छोड़ देना है तो इतने सारे settings आपको by default photo में मिल रहा है अगर आपको जूम करना है photo तो ऐसे पिंचाइंट जूम कर सकते हैं बहुत स्मू mode को change करेंगे photos से video यहां पर मुझे slow motion का video setting बिल्कुल नहीं मिला है अगर आप जानते है तो comment section में जरूर बताए तो क्योंकि यहां पर सिर्फ 720p and 1080p का resolution है 4K भी आप capture नहीं कर सकते unfortunately disappointing thing हम कह सकते है तो सिर्फ 1080 and 720p and यहां पर आपको जूम भी मिल रहा है वीडियो capture करते वक्त उसके साथ beauty level भी 1 से up to 6 level beauty moods है तो आप background को blur करके जो भी subject है अगर interview ले रहे है या फिर आपना ले कुछ वीडियोस बना रहा है बरत देखा तो beauty level on करके भी आप ले सकते है वीडियो को तो हम अभी वीडियो mood पर है तो back लेके next time lapse है तो आप अच्छी तरह से time lapse को भी capture कर सकते है उप एफ 7 में तो next mood जाने के लिए से swipe करते जाए तो sticker mood separate अलग से दिया है तो यहां से देखे फिर से आप standard full screen या फिर square resolution है उसके साथ यहां पर एक magic वाला band का जो symbol है एक पर tap करेंगे तो धेर सरे से settings का तो ऐसे धेर सारे stickers है तो जो भी stickers आप टैप करेंगे अगर person है तो automatically recognize हो के वहां पर artificial intelligence के द्वारा वो sticker आची तरह से वहां पर बैटेगा तो ऐसे यूज करने के लिए यह sticker यहां से magic wand है तो along with that beauty mood भी है filter भी है तो ऐसे अरे settings आपको sticker में मिल जाएंगे तो वैसे अगर एक बार swipe करेंगे तो panorama है तो easily आप panorama ले सकते है ओपो F7 में and this time आप ऐसे vertically लेना है आपको horizontally तो ऐसे movement नहीं आ रहा है यहां पर तो vertically आप ले सकते है panorama mode में next सब से interesting है expert mode लेकिन यहां पर दो चीज मिसिंग है कि matrix center weight and spot metering बिल्कुल नहीं दिया है तो आपको अगर tap करके hold करेंगे तो यह AF lock होगा तो exposure यहां पर lock होके आपको metering अपने आप decide करेगा वो disappointing thing है क्योंकि अगर matrix metering change करने के लिए option था तो बहुत ही अच्छी तरह से आप जो भी pictures है व ठीक है यहां से आप ultra HD on कर सकते हैं यानि बिल्कुल high resolution वाला pictures आपको मिलेगा लेकिन आपको आपका हाथ है बिल्कुल steady रखना पड़ेगा आपको mobile के उपर तो इसको एक बार tap करेंगे ऐसे तो off हो जाएगा next timer जैसे कि मैंने photo mode में भी था तो same timer mode यहां पर है next flash तो उसके स अगर आप जो colors यहां पर दिखाए दे रहा है उससे संतुष नहीं है तो white balance से आप जरूर ऐसे change करके देख सकते हैं तो जैसे ही number कम होता जाएगा वह cooler side जाएगा जैसे number बढ़ाएंगे तो वह warmer side होगा तो ऐसे आप जो भी temperature है तो ठीक से आप capture कर सकते है आटो के लिए य दो स्टाप अगर जादा देंगे तो देखें बहुत ही bright होके आपको अच्छी तरह से pictures मिलेंगे तो darker situations में बहुत होगा exposure value जो की exposure compensation हम कहते हैं तो next mood है यहां पर ISO ISO यानि कि आप इसको auto छोड़ते हैं तो ही अच्छा है क्योंकि क्या होता है कि जैसे ही number बढ़ता जाएगा noisier images आपको मिलेंगे तो यह कुछ controlled situation environment में बहुत ही अच्छे pictures मिलेंगे आपको तो ISO आप आटो पर ही छोड़ दीजे वह अच्छी तरह से range यहां पर 100 ISO से up to 3200 ISO मिल रहा है आपको which is very good from Oppo F7 तो बहुत ही अच्छे आपको night images भी मिलनी चाहिए next shutter तो अगर ज्यादा fast movements है पर देखिया भी बहुत सारे पेड़ ऐसे हिल रहे है तो आप थोड़ा shutter speed को ज्यादा करके भी आप picture लेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से still images मिलेगा तो वैसे ही अगर slow करेंगे shutter speed का value तो बहुत स्मूथ silky water का जो भी image होता है तो वह सारा आप ले सकते है shutter speed को slow करके तो यहां पर auto है auto tap करेंगे तो automatically decide करेगा next day auto focus तो manually अगर आप focus को change करना चाहते है तो slider को ऐसे change करते आप decide कर सकते है कि कहां पर focus होना चाहिए कहीं बार रहे से हंट करता है focus तो आप यहां से change जरूर कर सकते हैं लेकिन इसका Oppo F7 का बहुत ही बहुत ही अच्छा focusing system है and I'm really impressed with the focusing system on this camera user interface तो इतने धेर सारे settings है जो भी settings इसमें था camera related मैंने आपको दिखाया last but not the list यहां पर देखिए अगर आप तो यहां अगर आप settings पर जाएंगे तो last में आपको camera करके है camera मिलेगा तो यह camera में क्या है कि volume button shutter यानि shutter use करते है इसे क्लिक करने के लिए तो volume button से भी आप click कर सकते है जूम कर सकते है तो ऐसे आप यहां से change कर सकते है next grid ला सकते है आप composition अच्छी तरह से लेने के लिए next shutter sound तो क्लिक करते है तो sound आता है उसको off-on करने के लिए next location tag अगर आप यहीं पर लिए है photo तो वो भी record होना है तो location GPS tag से वो locate होगा तो वो वह ला location है next flip selfie अगर आपका image ठीक से नहीं आ रहा है तो जो भी front camera से लेते है तो mirror selfie flip होकर आता है तो आप यहां से on कर सकते हैं तो last but not the least यहां पर watermark दिया है तो watermark को आप tap करके on करके जब भी आप camera पर जाएंगे तो यहां पर आपको watermark मिलेगा तो इ flowers का लेंगे तो flowers करके हां पर change होगा तो automatically decide करके वह बहुत ही तरह से background भी आपको blur करके देगा तो यह सारे सेटिंग्स ओपवा एफ सब्सक्राइब आपको पसंद आएगा अगर है तो लाइक करना ना भूले और सब्सक्राइब करके जरूर बने रहे हमारे चैनल पर मिलता अगले वीडियो में तब दर के लिए टे कर अपना बाइबाई